नमस्कार। प्रस्तुत है Leo Tolstoy के द्वारा लिखी हुई कहानी, मनुष्य के जीवन का आधार क्या है? अनुवाद मुंशी प्रेमचंद। माधो नाम का एक चमार, जिसका न घर था, न धरती, अपनी स्त्री और बच्चों सहित एक झोपड़े में रहकर मेहनत मजदूरी द्वारा पेट पालता था। मजूरी कम थी, अन्न महंगा था, जो कमाता था खा जाता था। सारा घर एक ही कंबल ओढ़कर जाड़ों के दिन काटता था और वह कंबल भी फटकर तार तार रह गया था। पूरे एक वर्ष से वह इस विचार में लगा हुआ था कि दूसरा वस्त्र मोल ले। पेट मार मार कर उसने तीन रुपये जमा किए थे और पांच रुपये पास के गांव वालों पर आते थे। एक दिन उसने यह विचारा कि पांच रुपये गांव वालों से उगाह कर वस्त्र ले आऊं। वह घर से चला। गांव में पहुंचकर पहले वह एक किसान के घर गया। किसान तो घर में नहीं था। उसकी स्त्री ने कहा कि इस समय रुपया मौजूद नहीं है, फिर दे दूंगी। फिर वह दूसरे के घर पहुंचा, वहां से भी रुपया न मिला। फिर वह बनिए के दुकान पर जाकर वस्त्र उधार मांगने लगा। बनिया बोला, हम ऐसे कंगालों को उधार नहीं देते, कौन पीछे पीछे फिरे, जाओ अपनी राह लो। वह निराश होकर घर लौट पड़ा। राह में सोचने लगा, कितने अचरज की बात है, मैं सारे दिन काम करता हूँ, उस पर भी पेट नहीं भरता। चलते समय स्त्री ने कहा था कि वस्त्र अवश्य लाना, अब क्या करूं, कोई उधार भी तो नहीं देता। किसानों ने कह दिया कि अभी हाथ खाली है, फिर ले लेना। तुम्हारा तो हाथ खाली है, पर मेरा काम कैसे चले? तुम्हारे पास घर, पशु सब कुछ है, मेरे पास तो शरीर ही शरीर है। तुम्हारे पास अनाज के कोठे भरे पड़े हैं, मुझे एक एक दाना मोल लेना पड़ता है। सात दिन में तीन रुपये तो केवल रोटी में ही खर्च हो जाते हैं। क्या करूं, कहाँ जाऊं? हे भगवान! सोचता हुआ वह मंदिर के पास पहुंचकर क्या देखता है कि धरती पर कोई श्वेत वस्तु पड़ी है। अंधेरा हो गया, साफ न दिखाई देता है। माधो ने समझा कि किसी ने इसके वस्त्र छीने हैं। मुझे क्या मतलब, ऐसा न हो कि इस झगड़े में पड़ने से मुझ पर कोई आपत्ति खड़ी हो जाए। चल दो। थोड़ी ही दूर गया था कि उसके मन में पछतावा हुआ। मैं कितना निर्दयी हूँ, कहीं यह बेचारा भूखों न मर रहा हो। कितने शर्म की बात है कि मैं उसे इस दशा में छोड़कर चला जाता हूँ। वह लौट पड़ा और उस आदमी के पास जाकर खड़ा हो गया। पास पहुंचकर माधो ने देखा कि वह मनुष्य भला चंगा जवान है, केवल शीत से दुखी हो रहा है। उस मनुष्य को आंख भरकर देखना था कि माधो को उस पर दया आ गई। अपना कोट उतार कर बोला, यह समय बातें करने का नहीं है, यह कोट पहन लो और मेरे संग चलो। मनुष्य का शरीर स्वच्छ, मुख दयालु और हाथ पांव सुडौल थे। वह प्रसन्न बदन था। माधो ने उसे कोट पहना दिया और बोला, मित्र अब चलो, बातें पीछे होती रहेंगी। मनुष्य ने प्रेम भाव से माधो को देखा और कुछ न बोला। माधो, यहाँ ठंड है, घर चलो। यदि तुम चल नहीं सकते तो यह लो लकड़ी, इसके सहारे चलो।
मनुष्य माधो के पीछे पीछे हो लिया। माधो, कहाँ रहते हो तुम? मनुष्य, मैं यहाँ का रहने वाला नहीं हूँ। माधो, मैंने भी यही समझा था, क्योंकि यहाँ तो मैं सबको जानता हूँ। तुम मंदिर के पास कैसे आ गए? मनुष्य, यह मैं नहीं बतला सकता। माधो, क्या तुमको किसी ने दुख दिया है? मनुष्य, मुझे किसी ने दुख नहीं दिया। अपने कर्मों का भोग है, परमात्मा ने मुझे दंड दिया है। माधो, निस्संदेह परमात्मा सबका स्वामी है, परंतु खाने को अन्न और रहने को घर तो चाहिए। अब तुम कहाँ जाना चाहते हो? मनुष्य, ईश्वर जहाँ ले जाए। माधो चकित हो गया। मनुष्य की बातचीत बड़ी प्रिय थी। वह ठग प्रतीत न होता था, पर अपना पता कुछ नहीं बताता था। माधो ने सोचा अवश्य इस पर कोई बड़ी विपत्ति पड़ी है। बोला, भाई घर चलकर जरा आराम कर लो, फिर देखा जाएगा। दोनों वहां से चल दिए। राह में माधो विचार करने लगा, मैं तो वस्त्र लेने आया था, यहाँ अपना भी दे बैठा। एक नंगा मनुष्य साथ है, क्या यह सब बातें देखकर मालती प्रसन्न होगी? कदापि नहीं। मगर चिंता ही क्या है, दया करना मनुष्य का परम धर्म है। उधर माधो की स्त्री मालती उस दिन बड़ी जल्दी जल्दी लकड़ी काटकर पानी लाई, फिर भोजन बनाया, बच्चों को खिलाया, आप खाया, पति के लिए भोजन अलग रखकर कुर्ते में टाका लगाती हुई विचार करने लगी। ऐसा न हो कि बनिया मेरे पति को ठग ले। वह बड़ा सीधा है, किसी से छल नहीं करता, बालक भी उसे फंसा सकता है। आठ रुपये तो बहुत होते हैं, इतने में तो उसे अच्छे वस्त्र मिल सकते हैं। पिछली सर्दी किस कष्ट से बीती थी। जाते समय उसे देर हो गई थी, परंतु क्या हुआ, अब तक तो उसे आ जाना चाहिए था। इतने में आहट हुई। मालती बाहर आई, देखा कि माधो है। उसके साथ नंगे सिर एक मनुष्य है। माधो का कोट उसके गले में पड़ा है। पति के हाथ में कोई गठरी नहीं है, वह शर्म से सिर झुकाए खड़ा है। यह देखकर मालती का मन निराशा से व्याकुल हो गया। उसने समझा कोई ठग है। त्योरी चढ़ाकर खड़ी होकर देखने लगी कि वह क्या करता है। माधो बोला, यदि भोजन तैयार हो तो ले आओ। मालती जलकर राख हो गई, कुछ ना बोली, चुपचाप वहीं खड़ी रही। माधो ताड़ गया कि स्त्री क्रोधाग्नि में जल रही है। माधो, क्या भोजन नहीं बनाया? मालती, हाँ बनाया है, परंतु तुम्हारे वास्ते नहीं। तुम तो वस्त्र मोल लेने गए थे, यह क्या किया कि अपना कोट भी दूसरे को दे दिया? इस ठग को कहाँ से ले आए? यहाँ कोई सदाबरत थोड़ी ही चलता है।
माधो, मालती बस बस, बिना सोचे समझे किसी को बुरा भला कहना उचित नहीं है। पहले पूछ तो लो कि यह कौन सा। मालती, पहले यह बताओ कि रुपए कहाँ फेंके। माधो, यह लो अपने तीन रुपए, गांव वालों ने कुछ नहीं दिया। मालती, मेरे पास संसार भर के नंगे लुच्चों के लिए भोजन नहीं है। माधो, फिर वही बात, पहले इससे पूछ तो लो क्या कहता है। मालती, बस बस पूछ चुकी, मैं तो विवाह ही नहीं करना चाहती थी, तुम तो घर खो हो। माधो ने बहुतेरे समझाया पर वह एक न मानी। दस वर्ष के पुराने झगड़े याद करके बकवाद करने लगी। यहाँ तक कि क्रोध में आकर माधो की जैकेट फाड़ डाली और घर से बाहर जाने लगी। पर रास्ते में रुक गई और पति से बोली, अगर यह भला मानस होता तो नंगा न होता, भला तुम्हारी भेंट इससे कहाँ हुई? माधो, बस यही तो मैं तुमको बतलाना चाहता हूँ। यह गांव के बाहर मंदिर के पास नंगा बैठा था। भला विचार तो कर, यह ऋतु बाहर नंगा बैठने की है। दैवगति से मैं वहां जा पहुंचा, नहीं तो जाने यह मरता या जीता। हम क्या जानते हैं कि इस पर क्या विपत्ति पड़ी है। मैं अपना कोट पहनाकर इसे यहाँ तक ले आया हूँ। देख, क्रोध मत कर, क्रोध पाप का मूल है। एक दिन हम सबको संसार छोड़ना है। मालती कुछ कहना चाहती थी पर मनुष्य को देखकर चुप हो गई। वह आंखें मूंदे, घुटने पर हाथ रखे, मौन धारण किए स्थिर बैठा था। माधो, प्यारी, क्या तुम में ईश्वर का प्रेम नहीं? यह वचन सुनकर मनुष्य को देखकर मालती का चित्त तुरंत पिघल गया। झट से उठी और भोजन लाकर उसके सामने रख दिया और बोली, खाइए। मालती की यह दशा देखकर मनुष्य का मुखारविंद खिल गया और वह हंसा। भोजन कर लेने पर मालती बोली, तुम कहाँ से आए हो? मनुष्य, मैं यहाँ का रहने वाला नहीं। मालती, तुम मंदिर के पास किस प्रकार पहुंचे? मनुष्य, मैं कुछ नहीं बता सकता। मालती, क्या किसी ने तुम्हारा माल चुरा लिया? मनुष्य, किसी ने नहीं, परमेश्वर ने यह दंड दिया है। मालती, क्या तुम वहां नंगे बैठे थे? मनुष्य, हाँ, शीत के मारे ठिठुर रहा था। माधो ने देखकर दया की और कोट पहनाकर मुझे यहाँ तक ले आया। तुमने तरस खाकर मुझे भोजन खिला दिया। भगवान तुम दोनों का भला करे। मालती ने एक कुर्ता और दे दिया। रात को जब वह अपने पति के पास जाकर लेटी तो यह बातें करने लगी। सुनते हो? हाँ।
अन्न तो चुक गया, कल भोजन कहाँ से करेंगे? शायद पड़ोसिन से मांगना पड़े। माधो, जिएंगे तो अन्न कहीं से मिल ही जाएगा। मालती, वह मनुष्य अच्छा आदमी मालूम होता है, पर अपना पता क्यों नहीं बतलाता? माधो, क्या जानूं, कोई कारण होगा। मालती, हम औरों को देते हैं, पर हमको कोई नहीं देता। माधो ने इसका कुछ उत्तर न दिया, मुंह फेर कर सो गया। प्रातःकाल हो गया। माधो जागा, बच्चे अभी सोए पड़े थे। मालती पड़ोसन से अन्न मांगने गई थी। अजनबी मनुष्य भूमि पर बैठा हुआ आकाश की ओर देख रहा था, परंतु उसका मुख अब प्रसन्न था। माधो, मित्र पेट रोटी मांगता है, शरीर वस्त्र, अतएव काम करना आवश्यक है। तुम कोई काम जानते हो? मनुष्य, मैं कोई काम नहीं जानता। माधो, अभ्यास बड़ी वस्तु है, मनुष्य यदि चाहे तो सब कुछ सीख सकता है। मनुष्य, मैं सीखने को तैयार हूँ, आप सिखा दीजिए। तुम्हारा नाम क्या है? मैकू। भाई मैकू, यदि तुम अपना हाल नहीं सुनाना चाहते तो न सुनाओ, परंतु कुछ काम तो अवश्य करो। जूते बनाना सीख लो और यहीं रहो। मैकू, बहुत अच्छा। अब माधो ने मैकू को सूत बांटना, उस पर मोम चढ़ाना, जूते सीना आदि काम सिखाना शुरू कर दिया। मैकू तीन दिन में ऐसे जूते बनाने लगा मानो सदा से चमार का ही काम करता रहा हो। वह घर से बाहर नहीं निकलता था, बोलता भी बहुत कम था। अब तक वह केवल एक बार उस समय हंसा था जब मालती ने उसे भोजन कराया था, फिर वह कभी नहीं हंसा। धीरे धीरे एक वर्ष बीत गया। चारों ओर धूम मच गई कि माधो का नौकर मैकू जैसे पक्के मजबूत जूते बनाता है, दूसरा कोई नहीं बना सकता। माधो के पास बहुत काम आने लगा और उसकी आमदनी बहुत बढ़ गई। एक दिन माधो और मैकू बैठे काम कर रहे थे कि एक गाड़ी आई, उसमें से एक धनी पुरुष उतरकर झोपड़े के पास आया। मालती ने झट से किवाड़ खोल दिए, वह भीतर आ गया। माधो ने उठकर प्रणाम किया। उसने ऐसा सुंदर पुरुष पहले कभी नहीं देखा था। वह स्वयं दुबला पतला था, मैकू और भी दुबला पतला, और मालती तो हड्डियों का पिंजरा थी। यह पुरुष तो किसी दूसरे ही लोक का वासी जान पड़ता था। लाल मुंह, चौड़ी छाती, तनी हुई गर्दन, मानो सारा शरीर लोहे का बना हुआ हो। पुरुष, तुम में से उस्ताद कौन है? माधो, हुजूर मैं। पुरुष, तुम यह चमड़ा देखते हो? हाँ हुजूर। तुम जानते हो कि यह किस जात का चमड़ा है?
महाराज, यह चमड़ा तो बहुत अच्छा है। पुरुष, अच्छा मूर्ख कहीं का, तुमने ऐसा चमड़ा कभी नहीं देखा होगा। यह जर्मन देश का चमड़ा है, इसका मोल बीस रुपये है। माधो, भला महाराज, ऐसा चमड़ा मैं कहाँ से देख सकता था? पुरुष, अच्छा तुम इसका बूट बना सकते हो? हाँ हुजूर, बना सकता हूँ। हाँ हुजूर की बात नहीं है, समझ लो कि यह चमड़ा कैसा है और बनाने वाला कौन है। यदि साल भर के अंदर कोई भी टांका उखड़ा या जूते का रूप बिगड़ा तो तुझे बंदी खाने जाना पड़ेगा और नहीं तो दस रुपये मजदूरी मिलेगी। माधो ने मैकू की ओर कनखियों से देखकर धीरे से पूछा कि काम ले लूं? उसने कहा, हाँ ले लो। माधो नाप लेने लगा। पुरुष, देखो नाप ठीक से लेना, बूट छोटा ना पड़ जाए। फिर मैकू की तरफ देखकर बोला, यह कौन है? माधो, मेरा कारीगर है। पुरुष मैकू से, देखो यह बूट एक वर्ष चलना चाहिए, पूरे एक वर्ष, इससे कम नहीं। मैकू का उस पुरुष की ओर ध्यान ही नहीं था, वह किसी और ही धुन में मस्त बैठा हंस रहा था। पुरुष, मूर्ख बात सुनता है कि हंसता है? देखो बूट बहुत जल्दी बनकर तैयार कर देना, देर ना होने पाए। बाहर निकलते समय पुरुष का मस्तक द्वार से टकरा गया। माधो बोला, सिर है कि लोहा, किवाड़ ही तोड़ डाला था। मालती बोली, धनवान ही बलवान होते हैं, इस पुरुष को यमराज भी हाथ नहीं लगा सकता, औरों की तो बात ही क्या है। उस आदमी के जाने के बाद माधो ने मैकू से कहा, भाई काम तो ले लिया है, कोई झगड़ा न खड़ा हो जाए। चमड़ा बहुमूल्य है और यह आदमी बड़ा क्रोधी, भूल नहीं होनी चाहिए। तुम्हारा हाथ तो साफ हो गया है, बूट काट तुम दो, सी मैं दूंगा। मैकू बूट काटने लगा। मालती नित्य अपने पति को बूट काटते देखा करती थी। मैकू की काट देखकर चकराई कि यह वह क्या कर रहा है, शायद बड़े आदमियों के बूट इसी प्रकार काटे जाते हों। यह विचार करके चुप रह गई। मैकू ने चमड़ा काट कर दोपहर तक स्लीपर तैयार कर लिए। माधो जब भोजन करके उठा तो देखता क्या है कि बूट की जगह स्लीपर बने रखे हैं। वह घबरा गया और मन में कहने लगा, इस मैकू को मेरे साथ रहते एक वर्ष हो गया, ऐसी भूल तो उसने कभी नहीं की, आज इसे क्या हो गया? उस पुरुष ने तो बूट बनाने को कहा था, इसने तो स्लीपर बना डाले। अब उसे क्या उत्तर दूंगा? ऐसा चमड़ा कहाँ मिल सकता है? मैकू से, मित्र यह तुमने क्या किया? उसने तो बूट बनाने को कहा था ना, अब मेरे सिर के बाल न बचेंगे।
यह बातें हो ही रही थी कि द्वार पर एक आदमी ने आकर पुकारा। मालती ने किवाड़ खोल दिए। यह उस धनी आदमी का वही नौकर था जो उसके साथ यहाँ आया था। उसने आते ही कहा, राम राम, तुमने बूट बना तो नहीं डाले? माधो, हाँ बना रहा हूँ। नौकर, मेरे स्वामी का देहांत हो गया, अब बूट बनाना व्यर्थ है। माधो, अरे! नौकर, वह तो घर तक भी नहीं पहुँचने पाए, गाड़ी में ही प्राण त्याग दिए। स्वामिनी ने कहा है कि उस चमड़े से स्लीपर बना दो। माधो, स्लीपर? यह लो स्लीपर। आदमी स्लीपर लेकर चलता बना। मैकू को माधो के साथ रहते रहते छह वर्ष बीत गए। अब तक वह केवल दो बार हंसा था, नहीं तो चुपचाप बैठा अपना काम किए जाता था। माधो उस पर अति प्रसन्न था और डरता रहता था कि कहीं भाग न जाए। इस भय से फिर माधो ने उससे पता वता कुछ भी नहीं पूछा। एक दिन मालती चूल्हे में आग लगा रही थी, बालक आंगन में खेल रहे थे। माधो और मैकू बैठे जूते बना रहे थे कि एक बालक ने आकर कहा, चाचा मैकू, देखो वह स्त्री दो लड़कियां संग लिए आ रही हैं। मैकू ने देखा कि एक स्त्री चादर ओढ़े छोटी छोटी कन्याएं संग लिए चली आ रही हैं। कन्याओं का रंग रूप एक सा ही है, भेद केवल यह है कि उनमें से एक लंगड़ी है। बुढ़िया भीतर आई तो माधो ने पूछा, माई क्या काम है? उसने कहा, इन लड़कियों के जूते बना दो। माधो बोला, बहुत अच्छा। वह नाप लेने लगा तो देखा कि मैकू इन लड़कियों को इस प्रकार ताक रहा है मानो पहले कहीं देखा है। बुढ़िया, इस लड़की का एक पांव लुंजा है, इसका एक का नाप ले लो, बाकी तीन पैर एक जैसे हैं, ये लड़कियां जुड़वा हैं। माधो, यह लंगड़ी कैसे हो गई? क्या जन्म से ही ऐसी है? बुढ़िया, नहीं, इसकी माता ने ही इसकी एक टांग कुचल दी थी। मालती, तो क्या तुम इनकी माता नहीं हो? बुढ़िया, नहीं बहन, न इनकी माता हूं न संबंधी, ये मेरी कन्याएं नहीं हैं, मैंने इन्हें पाला है। मालती, तिस पर भी तुम इन्हें बड़ा प्यार करती हो। बुढ़िया, प्यार क्यों न करूं, मैंने अपना दूध पिला पिला कर इन्हें बड़ा किया है। मेरा अपना भी तो बालक था, परंतु उसे परमात्मा ने ले लिया। मुझे इनके साथ उससे भी अधिक प्रेम है। मालती, तो ये किसकी कन्याएं हैं? बुढ़िया, छह वर्ष हुए, एक सप्ताह के अंदर इनके माता पिता दोनों का देहांत हो गया।
पिता की मंगल के दिन मृत्यु हुई, माता की शुक्रवार को। पिता के मरने के तीन दिन पीछे यह पैदा हुई। इनके माँ बाप मेरे पड़ोसी थे। इनका पिता लकड़हारा था। जंगल में लकड़ियां काटते काटते वृक्ष के नीचे दबकर मर गया। उसी सप्ताह में इनका जन्म हुआ। जन्म होते ही माता भी चल बसी। दूसरे दिन जब मैं उससे मिलने गई तो देखा कि बेचारी मरी पड़ी है। मरते समय करवट लेते हुए इस कन्या की टांग उसके नीचे दब गई। गांव वालों ने उसका दाह संस्कार किया। इनके माता पिता रंक थे, कौड़ी भी पास न थी। सब लोग देखकर सोचने लगे कि कन्याओं को कौन पालेगा। उस समय वहां मेरी गोद में दो महीने का बालक था। सबने यही कहा कि जब तक कोई प्रबंध न हो तुम ही इनको पाल लो। मैंने इन्हें संभाल लिया। पहले पहल मैं इस लंगड़ी को दूध नहीं पिलाया करती थी, क्योंकि मैं समझती थी कि यह मर जाएगी, पर फिर मुझे इस पर दया आ गई और फिर मैं इसे दूध पिलाने लगी। उस समय परमात्मा की कृपा से मेरी छाती में इतना दूध था कि तीनों बालक को पिलाकर भी बह निकलता था। मेरा बालक मर गया, ये दोनों पल गईं। हमारी दशा अब पहले से बहुत अच्छी है। मेरा पति एक बड़े कारखाने में नौकर है। मैं इन्हें प्यार कैसे न करूं? ये तो मेरे जीवन का आधार है। यह कहकर बुढ़िया ने दोनों लड़कियों को छाती से लगा लिया। मालती, सत्य है, मनुष्य माता पिता के बिना जी सकता है, परंतु ईश्वर के बिना जीता नहीं रह सकता। ये बातें हो ही रही थी कि सारा झोपड़ा प्रकाशित हो गया। सबने देखा कि मैकू कोने में बैठा हंस रहा है। बुढ़िया लड़कियों को लेकर बाहर चली गई तो मैकू ने उठकर माधो और मालती को प्रणाम किया और बोला, स्वामी, अब मैं विदा होता हूँ। परमात्मा ने मुझ पर दया की। यदि कोई भूल चूक हुई हो तो क्षमा करना। माधो और मालती ने देखा कि मैकू का शरीर तेजोमय हो रहा है। माधो दंडवत करके बोला, मैं जान गया कि तुम साधारण मनुष्य नहीं हो। अब मैं तुम्हें नहीं रख सकता, न कुछ पूछ सकता हूँ। केवल यह बता दो कि जब मैं तुम्हें अपने घर लाया था तो तुम बहुत उदास थे। जब मेरी स्त्री ने तुम्हें भोजन दिया तो तुम हंसे। जब वह धनी आदमी बूट बनवाने आया तब तुम हंसे। आज लड़कियों के संग बुढ़िया आई तब भी तुम हंसे। यह क्या भेद है? तुम्हारे मुख पर इतना तेज क्यों है? मैकू, तेज का कारण तो यह है कि परमात्मा ने मुझ पर दया की, मैं अपने कर्मों का फल भोग चुका। ईश्वर ने तीन बातों को समझाने के लिए मुझे इस मृत्यु लोक में भेजा था। तीनों बातें समझ गया, इसलिए मैं तीन बार हंसा। पहली बार जब तुम्हारी स्त्री ने मुझे भोजन दिया, दूसरी बार धनी पुरुष के आने पर, तीसरी बार बुढ़िया की बातें सुनकर। माधो, परमेश्वर ने यह दंड तुम्हें क्यों दिया था? वे तीन बातें कौन सी है, मुझे भी बतलाओ।
मैकू, मैंने भगवान की आज्ञा नहीं मानी थी, इसलिए यह दंड मिला था। मैं देवता हूँ। एक समय भगवान ने मुझे एक स्त्री की जान लेने के लिए मृत्युलोक में भेजा। जाकर देखता हूँ कि स्त्री अति दुर्बल और भूमि पर पड़ी है। पास तुरंत ही जन्मी दो जुड़वा लड़कियाँ रो रही हैं। मुझे यमराज का दूत जानकर वह बोली, मेरा पति वृक्ष के नीचे दबकर मर गया है। मेरे न बहन है, न माता। इन लड़कियों को कौन पालेगा? मेरी जान न निकाल, मुझे इन्हें पालने दे। बालक माता पिता बिना पल नहीं सकता। मुझे उसकी बातों पर दया आ गई। यमराज के पास लौट कर आकर मैंने निवेदन किया कि महाराज, मुझे स्त्री की बातें सुनकर दया आ गई। उसकी जुड़वा लड़कियों को पालने वाला कोई न था, इसलिए मैंने उसकी जान नहीं निकाली, क्योंकि बालक माता पिता के बिना नहीं पल सकता। यमराज बोले, जाओ, अभी उसकी जान लेकर आओ, और जब तक यह तीन बातें न जान लोगे कि मनुष्य में क्या रहता है, मनुष्य को क्या नहीं मिलता, मनुष्य के जीवन का आधार क्या है, तब तक तुम स्वर्ग में न आने पाओगे। मैंने मृत्युलोक में आकर स्त्री की जान निकाल ली। मरते समय करवट लेते हुए उसने एक लड़की की टांग कुचल दी। मैं स्वर्ग को उड़ा, परंतु आंधी आई, मेरे पंख उखड़ गए और मैं मंदिर के पास आ गिरा। अब माधो और मालती समझ गए कि मैकू कौन है। दोनों बड़े प्रसन्न हुए कि अहो भाग्य, हमने देवता के दर्शन किए। मैकू ने फिर कहा, जब तक मनुष्य शरीर धारण नहीं किया था, मैं शीत, गर्मी, भूख, प्यास, कष्ट कुछ न जानता था। परंतु मृत्युलोक में आने पर प्रकट हो गया कि दुख क्या वस्तु है। मैं भूख और जाड़े का मारा मंदिर में घुसना चाहता था, लेकिन मंदिर बंद था। मैं हवा की आड़ में सड़क पर बैठ गया। संध्या समय एक मनुष्य आता दिखाई दिया। मृत्यु लोक में जन्म लेने पर यह पहला मनुष्य था जो मैंने देखा। उसका मुख ऐसा भयंकर था कि मैंने नेत्र मूंद लिए, उसकी ओर देख न सका। वह मनुष्य यह कह रहा था कि स्त्री पुत्रों का पालन पोषण किस भांति करें, वस्त्र कहाँ से लाएँ, इत्यादि। मैंने विचारा, देखो, मैं तो भूख और शीत से मर रहा हूँ, यह अपना ही रोना रो रहा है, मेरी कुछ सहायता नहीं करता। वह पास से निकल गया, मैं निराश हो गया। इतने में मेरे पास वह लौट आया। अब दया के कारण उसका मुख सुंदर दिखने लगा। माधो, वह मनुष्य तुम थे। जब तुम मुझे घर लाए, मालती का मुख तुमसे भयंकर था, क्योंकि उसमें दया का लेश मात्र भी न था। परंतु जब वह दयालु होकर भोजन लाई तो उसके मुख की कठोरता जाती रही। तब मैंने समझा कि मनुष्य में तत्व वस्तु का प्रेम भी है, इसलिए पहली बार हंसा।
एक वर्ष पीछे वह धनी मनुष्य बूट बनवाने आया, उसे देखकर मैं इस कारण हंसा कि बूट तो एक वर्ष के लिए बनवाता है और यह नहीं जानता कि संध्या होने के पहले ही वह मर जाएगा। तब दूसरी बात का ज्ञान हुआ कि मनुष्य जो चाहता है सो नहीं मिलता। तब मैं दूसरी बार हंसा। छह वर्ष पीछे आज जब यह बुढ़िया आई तो मुझे निश्चय हो गया कि सबके जीवन का आधार परमात्मा है, दूसरा कोई भी नहीं, इसलिए तीसरी बार हंसा। मैकू प्रकाश स्वरूप हो रहा था, पर उसकी आंखें नहीं जमती थी। वह फिर कहने लगा, देखो, प्राणी मात्र प्रेम के द्वारा जीते हैं, केवल पोषण से कोई नहीं जी सकता। वह स्त्री क्या जानती थी कि उसकी लड़कियों को कौन पालेगा? वह धन्य मनुष्य क्या जानता था कि मैं गाड़ी में ही मर जाऊंगा, घर पहुंचना कहाँ लिखा है? कौन जानता था कि कल क्या होगा, कपड़े की जरूरत होगी कि कफन की? मनुष्य शरीर में मैं केवल इस कारण जीता बचा कि तुमने और तुम्हारी स्त्री ने मुझे प्रेम किया। वे अनाथ लड़कियां इस कारण पली कि एक बुढ़िया ने प्रेमवश होकर उन्हें दूध पिलाया। मतलब यह है कि प्राणी केवल अपने जतन से ही नहीं जी सकते, प्रेम ही उन्हें जिलाता है। पहले मैं समझता था कि जीवों का धर्म केवल जीना है, परंतु अब निश्चय हुआ कि धर्म केवल जीना नहीं, किंतु प्रेम भाव से जीना है। इसी कारण परमात्मा किसी को यह नहीं बतलाता कि तुम्हें क्या चाहिए, बल्कि हर एक को यही बताता है कि सबके लिए क्या चाहिए। वह चाहता है कि प्राणी मात्र प्रेम से मिले रहें। मुझे विश्वास हो गया है कि प्राणों का आधार प्रेम है। प्रेमी पुरुष परमात्मा में और परमात्मा प्रेमी पुरुष में सदैव निवास करता है। सारांश यह है कि प्रेम और परमेश्वर में कोई भेद नहीं। यह कहकर वह देवता स्वर्ग लोक को चला गया। कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।